Hey everyone, welcome back my new blog guys. मैं पूनम स्वागत करती हूँ आप सभी का। और मॉर्निंग हो चुकी है, बहुत अच्छा लग रहा है, सुबह सुबह ठंडी ठंडी हवा चल रही है और मैं कर रही हूँ यहाँ पे अपनी फ़िज़िकल जो एक्टिविटी है वो। तो इसमें ट्वेंटी परसेंट रोल होता है ये हमारा, जो कि हमें डेली करना चाहिए। जितनी भी हाउस वाइफ है स्पेशली हमें अपने लिए सुबह सुबह आधा घंटा ज़रूर निकालना चाहिए, जो कि मैं हर रोज़ निकालती हूँ। और ये जो टाइम है ये बहुत अच्छा टाइम है फ़िज़िकल एक्टिविटी का भी और फिटनेस का भी। इस टाइम पे जैसे पेड़ों पर नए पौधे आते हैं वैसे ही हमारी बॉडी भी नई बनती है एक तरीके से। तो मैं आ गई हूँ अभी किचन में, फिज़िकल एक्टिविटी मेरी हो गई है और अब पीऊँगी मैं पानी। और पहले मैंने पानी पी लिया था और अब बना रही हूँ मैं अपने लिए एक ग्रीन टी और हस्बैंड जी के लिए भी एक ग्रीन टी बना ले रही हूँ यहाँ पे। तो किचन में थोड़ी सी धूल वगैरह आ जाती है, बस वही मैं क्लीन कर रही थी यहाँ पे। और पहले बनाऊँगी हस्बैंड जी की ग्रीन टी। ये ग्रीन टी, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप चाहें तो इसे आ, ले सकते हैं, मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, ये हमें एनर्जी एनर्जी बहुत सारी देती है और हमारी बॉडी के जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं उन्हें बाहर करती है निकाल के और एनर्जी में रखती है फुल टाइम। तो बहुत अच्छी है, मैं दिन में दो से तीन बार इसे ले लेती हूँ। और फैट लॉस, जितना भी हमारी बॉडी में गंदा जो फैट होता है और वो उसको निकाल के ये रिमूव करती है, यानी बाहर कर देती है। तो ये मैं ज़रूर लेती हूँ। और अभी मैं आ गई हूँ रूम में, तो अभी बच्चे सोए हुए हैं और हमारा मॉर्निंग का फिट क्लब चल रहा है। तो हस्बैंड जी वो क्लब में बैठे हैं और मैं लग गई हूँ अभी अपने सुबह के कामों में। जितने भी साफ़ सफाई वगैरह रहती है मैं वो सारी सुबह में कर लूँगी। देखिए हाउस वाइफ जितनी भी होती हैं वो कहती हैं हमें टाइम नहीं मिलता, मॉर्निंग में हम बहुत सारे काम करते हैं, इतनी एक्सरसाइज करके क्या करेंगे, एक्सरसाइज तो हमारी वैसे घर में बहुत हो जाती है। जी नहीं, तो मैं आपसे यही बोलना चाहती हूँ कि आप, आप चाहे पूरा दिन में कितना भी काम करते हैं, लेकिन अगर आप अपने लिए थोड़ा सा टाइम अपने लिए स्पेशली निकालते हैं ना, तो वो बहुत ही अच्छा रहता है आपके लिए, है ना। आप जैसे कि मैं हूँ, तो देखो गाइस, मैं ना सुबह में अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी भी करती हूँ, दिन भर काम भी करती हूँ और मैं एक हेल्थ कोच भी हूँ, तो मुझे ऑफिस का भी काम रहता है, दिन भर मुझे कॉलिंग वगैरह का काम बहुत ज़्यादा रहता है, इधर वीडियो शूट करना, एडिटिंग करना, तो कितने सारे काम हो जाते हैं, यहाँ तक कि मुझे आराम करने का भी टाइम नहीं मिलता, जिसमें कि मैं अपनी हेल्थ का पूरा पूरा ध्यान रखती हूँ। जैसे कि मुझे टाइम से पानी पीना है, कब खाना है टाइम से खाती हूँ। अगर सुबह का खाना लेट बनता है तो मैं अपना शेक लेती हूँ, है ना, लेकिन अपनी बॉडी को न्यूट्रिशन वैल्यू को मैं ज़रूर पूरा करती हूँ हर रोज़। घर में झाड़ू पोछा करके जैसे ही निपटी थी तभी हस्बैंड जी ने बोला कि उन्हें काशीपुर जाना है, आज वहाँ हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम भी है और चार पांच कस्टमर से उन्हें मिलना है। तो मैंने अपने जो रात में चने बॉयल पानी में भिगो के रखे थे, तो वो मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए हैं आलू के साथ में। तो बस वही मैं उनको फ्राई करके दे दूँगी, बाकी सुबह में जो शेक है वो पियेंगे वो, और ऐसे ही चले जाएंगे काशीपुर। तो सुबह सुबह में इतनी जल्दी खाना बन नहीं पाएगा। और ये देखो होली की तैयारियाँ बहुत ज़ोर ज़ोर से चल रही हैं। आप देख रहे हैं सामने वाली जो पड़ोसन है मेरी, उसने बहुत सारी जो कचरी पापड़ होता है ना, वो बहुत सारे बनाए हुए हैं, पूरा छत भरा हुआ है यहाँ पे। और अभी मैं नहा धो के तैयार हो गई हूँ, हस्बैंड जी निकल गए थे, मैं जल्दी से वीडियो शूट नहीं कर पाई थी बिकॉज़ मैं ना बहुत ज़्यादा बिज़ी थी और मैं बाथरूम में थी, बहुत सारे कपड़े धोने बाकी थे, तो मैं बस वही साफ़ कर रही थी, तो वो निकल गए थे, उनको शेक दे दिया था और मैंने चने भी पैक करके दे दिए थे। तो मैं सुबह सुबह मैंने आपको बताया कि जैसे कि मुझे कॉलिंग करने का टाइम रहता है और मुझे बहुत सारे कस्टमर से बात करनी रहती है, तो मैं वीडियो प्रॉपर शूट नहीं कर पा रही थी, तो इसलिए वो चले गए हैं। और अभी मैं बैठ गई हूँ नहा धो के यहाँ पे। तो ये मैंने अपने लिए थोड़े से चने फ्राई किए हुए जो चने रहते हैं, जो लाल वाले काले वाले चने, तो वो मैंने अपने लिए थोड़े से बचा लिए हैं, कुछ बच्चों ने खा लिए हैं थोड़े थोड़े और थोड़े से मैं ले आई हूँ। तो ये बहुत अच्छे होते हैं, फाइबर से भरपूर होते हैं। आप ये भी डाइट में अपनी ले सकती हैं, इन्हें ना आप हेल्दी स्नैक्स में ले सकती हैं। इसमें खीरा, टमाटर और जो सब्ज़ी आपको पसंद हो, गाजर वगैरह, वो इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसको हेल्दी स्नैक्स में एक कटोरा भर के आप 11 बजे आप इसको ले सकते हैं हेल्दी स्नैक्स में, मॉर्निंग में नहीं, हाँ हेल्दी स्नैक्स में ले सकते हैं। मॉर्निंग में आप खाना खाइएगा क्योंकि पूरी रात का जो आ, हमारा फास्ट रहता है ना, वो सुबह में टूटना ज़रूरी है। और मैंने चने खा लिए हैं और मैं अब जा रही हूँ मंडी। सुबह का टाइम है, साढ़े दस बजे का अभी टाइम है समथिंग समथिंग। तो अभी और मैं और जो मेरी बेटी है हम जा रहे हैं मंडी। तो घर में आलू और जो प्याज है वो बहुत इम्पॉर्टेंट, ये दो चीज़ें हैं जो कि हमेशा होनी चाहिए घर में, तो वो नहीं है घर में, तो मैंने सोचा चलो आज मंडी से लेकर आते हैं। मैं एक हाउस वाइफ हूँ तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि घर में कौन सी चीज़ नहीं है या होनी चाहिए, तो इन चीज़ों का मैं बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ। जब सास के घर पे रहती थी तब सास ससुर इन चीज़ों का ध्यान रखते थे, लेकिन अब ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है तो मैं पूरा ध्यान रखती हूँ इन चीज़ों का भी। और साथ में एक माँ होने का सारी ज़िम्मेदारी और बीबी होने की, तो हम हाउस वाइफ के ऊपर कितनी सारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं और बखूबी हमें निभानी भी आती है, ऐसा नहीं है। तो सब कुछ सीख गई हूँ और जब ज़िम्मेदारी अपने ऊपर आती है तो सब कुछ हम लोग सीख ही जाते हैं। तो फाइनली हम लोग पहुँच गए मंडी में। मंडी में बहुत ज़्यादा भीड़ है क्योंकि रमज़ान का महीना है तो भीड़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और स्कूटी बहुत मुश्किल से मैं इतनी अंदर तक लेकर आ पाई थी क्योंकि स्कूटी भी नहीं आ पा रही थी। आप देख रहे होंगे चारों तरफ बहुत ज़्यादा भीड़ है और मंडी बहुत बड़ा है। अभी तो ये शुरू का ही है, मैं शुरू में ही रुक गई थी, तो मुझे तो ये आलू और प्याज वगैरह लेने थे तो मैं यहीं पे रुक गई थी, आगे और नहीं गई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ है। मैंने कहा फिर मैं फंस जाऊंगी तो निकल नहीं पाऊँगी उधर से।
और आप सभी को तो पता ही है, रमज़ान के महीने में बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ जाती है, तो महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। जो आलू अभी तेरह चौदह रुपये किलो था अभी वन वीक पहले, तो वो अभी पूरे ट्वेंटी रुपये के जी हो गया है।
तो गाइस हम आ गए हैं मंडी से। कट्टा लेके आए हैं सब्ज़ी का आलू।
तो मैं लेकर आई हूँ टेन के जी आलू हैं और फाइव के जी यानी एक धड़ी प्याज लेकर आई हूँ।
हालत खस्ता हो गई गाइस, ये देख रहे हैं कितना बुरा हाल हो गया।
तो बस मेरा काम तो हो गया, साथ में मैं स्ट्रॉबेरी लेकर आई थी, हरी सब्जियाँ कुछ लेकर आई थी और वन के जी मैं लेकर आई थी हरी प्याज जो होती है वो आलू वाली, तो वो भी लेकर आई थी। और यहाँ पे स्ट्रॉबेरी मुझे बहुत कम पसंद है, मुझे नहीं पसंद है, मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं इनके लिए लेकर आई हूँ। तो जितनी भी मैं हरी सब्जियाँ लेकर आई थी वो मैं सारी यहाँ पे धो धो के अंदर फ्रिज में लगा दूँगी। फ्रिज मैंने स्टार्ट कर दिया है और फ्रिज को मैं चलाती नहीं हूँ, लेकिन अब धीरे धीरे गर्मियाँ आ रही हैं और होली भी आ रही है, तो अब फ्रिज चलेगा ही लगातार। और दही वगैरह, दूध वगैरह सारा कुछ फ्रिज में ही रखा जाएगा, क्योंकि इस टाइम में ना बिल्ली वगैरह घर में आ जाती है कभी-कभी, और चूहा तो आ जाता है, चूहा भी आ जाता है कभी-कभी। जो अभी आ रहा था ना रेगुलर चूहा, तो वो मैंने जो बर्नी है आटे चावल की वो बाहर रख दी है, तो वो थोड़ा कम चक्कर लगा रहा है वहाँ पे, पता नहीं कहाँ जा रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है अभी उसका। तो मैं यहाँ पे सारी सब्जियों को धो धो के अंदर रख रही हूँ जितनी भी सब्जियाँ लाई थी। और आ, मैं लेकर आई थी डेढ़ के जी ये गाजर, तो वैसे तो मैं हलवा के लिए लेकर आई थी, लेकिन धीरे धीरे ये सलाद में और चीला वगैरह में ही यूज़ हो जाएंगी। और सब्जियों में मुझे गाजर बहुत ज़्यादा पसंद है। जब भी मैं आलू की सब्ज़ी या गोभी की सब्ज़ी बनाती हूँ तो मुझे ये गाजर के उसमें डालना बहुत अच्छा लगता है। पोहे में मुझे बहुत अच्छी लगती है गाजर, तो गाजर की जो सब्ज़ी है या गाजर है वो मेरी फेवरेट है। और गाजर हमको खानी चाहिए क्योंकि ये हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छी होती है और इसमें फ़ाइबर और विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। वैसे भी इसको खून की बोतल के नाम से जाना जाता है। ये दोनों खा रही हैं स्ट्रॉबेरी, तो स्ट्रॉबेरी थोड़ी खट्टी थी तो उसमें चीनी मिला मिला के ये दोनों खा रही हैं। <laughs> तो मैं इनको देख के हंस रही थी यहाँ पे खड़ी होके। एंड अभी आ गई हूँ किचन में। किचन बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी और जो चने और आलू उबाले थे मैंने मॉर्निंग में ना, तो वो चने तो मैंने सारे फ्राई करके अपने हस्बैंड जी को दे दिए थे और जो आलू थे उसको अब मैं बनाऊंगी यहाँ पे सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी चावल ले लिए हैं। चावल को मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी, चावल बनने रख दूँगी, क्योंकि उबले हुए जो आलू हैं उसकी पतली सब्ज़ी के साथ मुझे चावल खाना बहुत अच्छा लगता है। और सुबह में तो हम लोगों का शेक हो गया था, हस्बैंड को भी शेक दे दिया था, बच्चों ने पी लिया था, थोड़े थोड़े हमने चने भी खा लिए थे। उसके बाद मैं मंडी चली गई थी। तो फाइनली चावल मैंने डाल दिए हैं कुक होने के लिए, तो एक सीटी आते ही चावल भी मेरे बन जाएंगे। यहाँ पे मैंने एक गाजर को छील लिया है अच्छे से वॉश करने के बाद, और दो शिमला मिर्च मैंने ले ली है। तो इसमें से मैं एक ही शिमला मिर्च काटूंगी, दोनों नहीं काटूंगी। और इन दोनों को मैं गाजर को शिमला मिर्च को बारीक चॉप कर लूँगी, क्योंकि उबले हुए आलू में मुझे ये चीज़ें भी अच्छी लगती हैं। और मैं जब भी आलू बनाती हूँ ना, एकदम सांभर की तरह बनाती हूँ, जैसे आपने देखा होगा। आ, मैं राई का तड़का लगाती हूँ, राई और जीरे का।
और उसमें प्याज वगैरह और ये ढेर सारा मसाला मैंने ले लिया है। आप देख रहे होंगे एक चम्मच मैंने चने की दाल, उड़द की दाल ले ली है यहाँ पे, और राई और हींग वगैरह सब कुछ है उसमें। और करी पत्ता तो नहीं है, वैसे आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, इसमें करी पत्ता का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और प्याज के साथ मैं यहाँ पे, वैसे मैं प्याज जो है वो हरी वाली वो लेकर आई हूँ तो डाल दी है, अगर आपके पास है या नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे ही बना सकते हैं बिना हरी प्याज के, है ना। मैंने वो ऑप्शनल है, यानी डाल दिए है, मेरे पास थी तो मैंने डाल दी, आपके पास नहीं है तो आप मत डालिएगा, वैसे ना ही डालें तो ज़्यादा अच्छा है, तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ पे मैंने बेसिक मसाले ऐड कर दिए हैं। और अब मैंने डाला है यहाँ पे एक चम्मच जो बेसन होता है ना उसको पानी में घोल के मैंने डाल दिया है। अब इसको दो मिनट में अच्छे से कुक होने दूंगी और जैसे ही ये अच्छे से पक जाएगा मसाला, इसमें आलू जो कि मैंने उबाल लिए थे मॉर्निंग में ही, तो ये देखिए इन्हें अच्छे से अब मसाले के साथ मैं भुनने दूंगी।
अब डाल दूँगी मैं।
तो मैंने पाँच मिनट भुनने दिया था। थोड़ी प्याज मैंने अलग से हरी वाली जो थी वो बचा के रखी हुई थी तो वो भी यहाँ पे ऐड कर दी है और डाल दिया है पानी। तो इसमें दो से ढाई गिलास मैंने पानी डाल दिया है और थोड़ा डालूँगी, आधे गिलास पानी और डाल के मैंने इसको अब कुक होने देना है। और जब तक कुक होगा तब तक मैं यहाँ पे थोड़ा सा आटा भी आ, लगा के रख लूँगी, क्योंकि साथ में रोटियाँ भी बनानी है। तो सात आठ रोटियाँ बनानी है छोटी छोटी, कुछ चावल बना लिए हैं मैंने। तो इधर मेरी सुपर टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी, मुझसे रुका नहीं जा रहा था, तो मैंने अपनी लंच थाली इधर लगा के तैयार कर ली है, जिसमें कि मैंने आधी गाजर एक खीरा को यहाँ पे काट लिया है, एक प्लेट यानी सौ ग्राम से ज़्यादा मेरा जो है फाइबर है, और एक कटोरी बड़ा कटोरी सब्ज़ी, दो रोटी। और मैं लंच करने के बाद मैं आ गई हूँ अभी बाहर घूमने के लिए। तो मैं थोड़ी देर के लिए एडिटिंग में लग गई थी और एडिटिंग करने के बाद मैं बाहर आई हूँ घूमने के लिए। तो काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है बाहर का और शाम का टाइम है। तो अब जाऊंगी मैं मार्केट, क्योंकि जो होली का सामान वगैरह है तो अभी कुछ भी घर में आया नहीं है, तो मैं जा रही हूँ सामान लेने के लिए। और यहाँ पे ये पता नहीं क्या करती रहती है मेरी बेटी। तो एग्ज़ाम अभी ख़त्म हो गए हैं, स्कूल भी बंद है, स्कूल जा नहीं रही हैं ये दोनों। तो घर में कुछ ना कुछ डीआईवाई ये लोग करते ही रहते हैं, कभी ड्राइंग वगैरह, कभी कार्डबोर्ड से कुछ बनाना। तो हम आ गए हैं अभी शॉप पे, किराना स्टोर पे। तो घर के लिए जो होली का सामान रहता है मैं वो सारा यहाँ से ख़रीद लूँगी। और कचरी पापड़ भी लेना है कुछ बाकी आ, मैंने घर पे बनाए नहीं है इस बार। वैसे तो मैं हर बार बनाती हूँ लेकिन इस बार नहीं बनाए हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है। वैसे भी होली होली पे इतने सारे पकवान तो बनते ही हैं और कचरी पापड़ खा के भी ना बहुत सारा मतलब फ़ैट इकट्ठा हो जाएगा, मोटा मुझे होना नहीं है। और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी बढ़ जाती है ज़्यादा फ़ैट खाने से, ऑयल खाने से। और वैसे भी इतना ज़्यादा मेरे बच्चों को भी शौक़ नहीं है ये सब खाने का, क्योंकि पहले ना हमारे घर में चाय बनती थी तो ज़्यादा कचरी पापड़ खाए जाते थे। अब चाय बनती नहीं है, खाली शेक ही पीते हैं मॉर्निंग में और ग्रीन टी वगैरह लेते हैं, तो हम लोग कचरी पापड़ भी बहुत कम खाते हैं।
और ये गोल्टा मैंने जो चावल के आटे का था वो मैंने साफ़ कर लिया है अच्छे से। और इसमें जो भी मैं सामान लेकर आई हूँ होली का, वो सारा कुछ इसमें मैं भर के रख दूँगी अंदर स्टोर में। तो ये मैदा है, बूरा है, गोला है, बहुत सारी चीज़ें मैं लेकर आई हूँ। तो जो भी फालतू का सामान है वो सारा मैं इसमें पैक करके रख दूँगी। बाकी जो दालें वगैरह लाई हूँ वो सारी आज ही मैं डब्बे में लगा के रख दूँगी। डब्बे भी खाली हैं कुछ कुछ, तो दालें थी इसलिए मैं दालें स्टार्टिंग में नहीं लेकर आई थी। तो ये लेकर आई हूँ मैं कचड़ी पापड़ और आ, ये मूंग की दाल के और चने की दाल के पापड़ हैं, तो ये भी लेकर आई हूँ साथ में। और बाकी बिस्किट हैं, नमकीन मिली नहीं थी जो मुझे चाहिए थी, वो वाली नमकीन उनके पास थी नहीं।
आ गए गाइस, खाना वाना खा लिया हम लोगों ने, रात हो गई है, मैंने मैक्सी पहन ली है, अब मैं जा रही हूँ सोने के लिए। नहीं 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 नहीं, मैं सोने के लिए नहीं जा रही हूँ, अभी मुझे बहुत सारा काम करना है।
जाओ।
और कल जाऊंगी मैं धीरेन्द्र शास्त्री जी के यहाँ पे उनके दर्शन करने के लिए। मतलब धीरेन्द्र शास्त्री हमारे यहाँ पे आए हैं, <laughs> मुरादाबाद आ रहे हैं।
हम मुरादाबाद आ रहे हैं।
<laughs> तो कल जाऊंगी उनके दर्शन करने के लिए।
कल उनकी है कथा, कल है उनकी कथा।
तो जो भी काम है वो आज ही मैं ख़त्म कर लूँगी, सुबह जल्दी उठ जाऊंगी चार बजे और सुबह सारे काम जल्दी फिनिश कर दूंगी। खाना बना
बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री जी बागेश्वर धाम से आ रहे हैं।
और रात को ना मैं हाथ मुँह धो के मॉइस्चराइज़र लगा के तभी मैं सोती हूँ।
और हाँ
मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगा लिया है क्योंकि पूरे दिन इतना सारा काम करते हैं हम लोग और शाम को अपनी त्वचा का भी ध्यान रखना हमें बनता है।
देखो गाइस, मैं दिखाती हूँ ये दोनों बहनें क्या कर रही हैं किचन में। आज मैंने किचन का खाना सारा अपने हस्बैंड को खिला दिया और ये दोनों रह गई भूखे, तो ये अब दोनों अपने लिए कुछ बना रही हैं।
क्या क्यों आएगा? क्या तुम्हें भी खाना है?
तुम्हारी शक्ल देख, जा जा बड़ी रोटी
जाओ, हमें एक ही बार में बनानी थी ना, जाओ आप जाओ।
<laughs> ये देखो पापा, इतनी बड़ी रोटी, <laughs> इतनी बड़ी रोटी बनाई तब बड़ी आती।
तवे के बाहर, तवे के बाहर है रोटी। क्या?
और इतना बड़ा रोटी किसने बनाया है?
फ्लैश लाइट ऑन कर दी। ये देखो मेरी मम्मी रात में बना रही हैं और आपके टाइम देखो घड़ी में ग्यारह बज चुके हैं, मतलब दस मिनट का ही अंतर है, ग्यारह बज चुके हैं। और मम्मी अब सूट के लिए तैयारी कर रही है। क-, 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 कहानू भी सो गया है और ये देखो ये कैसे फैल रही है बेड पे।
सो फाइनली गाइज़ अभी बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है, रात के ग्यारह बजने वाले हैं और मैं यहाँ पे जो सूट लेकर आई थी उसको मैं कटिंग करके रख दे रही हूँ और कल से थोड़ा-थोड़ा टाइम निकाल के मैं इसको सिल लूँगी क्योंकि मैं खुद एक लेडीज़ टेलर हूँ, तो मैं अपने कपड़े खुद से आ, सिलती हूँ। तो मैंने रात में ही काटना शुरू कर दिया है। और आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कहाँ कहाँ से ब्लॉग देखते हैं आप लोग वो भी ज़रूर बताइएगा। Bye bye.